Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं 16 January 2024 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑपरेशन अमृत किस राज्य में शुरू किया गया है? आंसर हो जाएगा केरल में। तो केरल राज्य में अभी हाल ही में ऑपरेशन अमृत को शुरू किया गया है। चलिए ऑप्शन भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। तो कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक राज्य में अभी हाल ही में गृह ज्योति योजना शुरू की गई है। तमिलनाडु में हैथाई अम्मन उत्सव अभी हाल ही में मनाया गया है और झारखंड में अबुआ आवास योजना शुरू की गई है। चलिए अब इस क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। तो केरल के औषधि नियंत्रण विभाग के द्वारा पूरे राज्य में एंटीबायोटिक दुरुपयोग को नियंत्रित करने के लिए ऑपरेशन अमृत शुरू किया है। यानी कि जो एंटीबायोटिक दवाएं हैं जिनका दुरुपयोग किया जाता है, तो इस दुरुपयोग को रोकने के लिए ही केरल औषधि नियंत्रण विभाग ने ऑपरेशन अमृत शुरू किया है। दोस्तों, राज्य औषधि नियंत्रण विभाग एंटीबायोटिक दवाओं की जो फ्री बिक्री होती है उस पर नजर रखेगा। इसके अलावा दोस्तों उन फार्मेसी पर भी नियंत्रण रखा जाएगा जो अनलीगल रूप से एंटीबायोटिक दवाओं को बेचते हैं। यहाँ पर बात आई है ऑपरेशन की, तो कुछ प्रमुख ऑपरेशन डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों अभी हाल ही में हमास और इसराइल के बीच में युद्ध शुरू हुआ था, तो इसराइल से भारतीयों को वापस लाने के लिए भारत सरकार के द्वारा ऑपरेशन अजय चलाया गया था। दोस्तों पिछले साल टर्की और सीरिया में भूकंप आया था, तो उसमें सहायता करने के लिए भारत सरकार के द्वारा ऑपरेशन दोस्त चलाया गया था। नौसेना के द्वारा म्यांमार में चक्रवात के राहत के लिए ऑपरेशन करुणा चलाया गया था। इसके अलावा ऑपरेशन गंगा चलाया गया था यूक्रेन से भारतीयों को वापस लाने के लिए। यानी यूक्रेन और रसिया के बीच में जब युद्ध शुरू हुआ था तो वहां से भारतीयों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन गंगा शुरू किया गया था। अफगानिस्तान में जब तालिबान ने कब्जा किया था तो वहां से भारतीयों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन देवी शक्ति शुरू किया गया था। मालदीव से भारतीयों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन समुद्र सेतु शुरू किया गया था। उत्तराखंड पुलिस के द्वारा तीर्थ और पर्यटक स्थलों में स्वच्छता बनाए रखने के लिए ऑपरेशन मर्यादा शुरू किया गया है। भारतीय तटरक्षक बल के द्वारा तटीय सुरक्षा को बढ़ाने के लिए ऑपरेशन सजग शुरू किया गया है। इसके अलावा ऑपरेशन त्रिनेत्र टू सुरक्षा बलों ने शुरू किया है जम्मू कश्मीर के पुंछ में आतंकवादियों के खिलाफ। तो ये कुछ प्रमुख ऑपरेशन हैं, इन्हें आप नोट कर लें। दोस्तों बात आई है केरल की, तो केरल से रिलेटेड कुछ important current affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो केरल सभी चौदह जिलों में हॉल मार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य बना है। केरल की पहली थ्री डी प्रिंटेड इमारत बनी है तिरुअनंतपुरम में। केरल राज्य में कुछ समय पहले निपाह वायरस के मामले सामने आए थे। केरल में लकी बिल ऐप लॉन्च किया गया है और केरल की विधानसभा ने केरल का नाम बदल करके केरलम करने का प्रस्ताव कुछ समय पहले रखा था। केरल की बेसिक जानकारी भी डिस्कस कर लेते हैं। तो केरल की स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। राजधानी क्या है इसकी? तिरुअनंतपुरम। राज्यपाल कौन है वर्तमान में? आरिफ मोहम्मद खान। मुख्यमंत्री कौन है? पिनाराई विजयन। नेशनल पार्क जरूर आप यहाँ के याद रखिएगा क्योंकि नेशनल पार्क एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो Eravikulam national park, Periyar national park, Silent Valley national park और मथिकेत्तम 16 राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी नेशनल पार्क जो हैं केरल राज्य में स्थित हैं। आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। दोस्तों, आप हमसे टेलीग्राम पर जुड़ जाइएगा। आपको टेलीग्राम पर जाना है और Studykar ऑफिशियल सर्च करना है। आपको याद रखना है कि ये Studykar ऑफिशियल पूरा सर्च करना है और हमारा जो चैनल है उसमें 14,000 सब्सक्राइबर हैं, इतना आप याद रखिएगा, ठीक है। तो उस ही चैनल में आपको ज्वाइन होना है। इसके अलावा आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ऐप पर आपको Ebook, test series, PDF, daily quiz ये सभी मिल जाएंगे, तो आप इन सभी को प्राप्त कर सकते हैं ऐप पर। इसके अलावा ईयरली current affairs की जो Ebook है वो आपको ऐप पर मिलेगी। दोनों मीडियम में, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में आपको Ebook मिल जाएगी। ईयरली के अलावा Monthly Current Affairs की Ebook भी आपको ऐप पर ही मिलेगी, ये भी दोनों मीडियम में आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों, Ebook प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईयूसीएन की रेड लिस्ट में असुरक्षित के रूप में किसे वर्गीकृत किया गया है? आंसर हो जाएगा हिमालयन वुल्फ। तो जो हिमालयन वुल्फ है उसे अभी हाल ही में आईयूसीएन की रेड लिस्ट में जोड़ा गया है और इसे असुरक्षित बताया गया है। दोस्तों, यहां पर बात आई है एशियाई शेर की, तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि भारत में वह कौन सा नेशनल पार्क है जहां पर एशियाई शेर पाए जाते हैं। चलिए दोस्तों, अब इस क्वेश्चन का डिस्कशन कर लेते हैं। तो हिमालय में पाए जाने वाले जो शिकारी हिमालयन वुल्फ होते हैं उनको अभी हाल ही में आईयूसीएन की रेड लिस्ट में जोड़ा गया है और ये कहा गया है कि जो हिमालयन वुल्फ हैं ये असुरक्षित हैं, यानी इनकी संख्या अब बहुत कम बची हुई है और इनको अब असुरक्षित घोषित किया गया है। याद रखना है कि जो हिमालयन वुल्फ होता है उसका वैज्ञानिक नाम होता है कैनिस ल्यूपस चांको। तो ये पॉइंट आप नोट कर सकते हैं। दोस्तों, हिमालयन वुल्फ कहाँ पाए जाते हैं? तो जो नेपाल, भारत और तिब्बती पठार का हिमालय वाला इलाका होता है वहां पर ये वुल्फ पाए जाते हैं। भारत की अगर हम बात करें तो उत्तराखंड और सिक्किम जैसे राज्यों में ये वुल्फ पाए जाते हैं। तो अब इनकी संख्या बहुत कम हो गई है। बात करते हैं आईयूसीएन की, तो International Union for Conservation of Nature इसका फुल फॉर्म होता है और यह सरकारों और नागरिकों दोनों का एक संगठन है, यानी कि इसमें सरकारों का भी योगदान होता है और जो आम नागरिक होते हैं वो भी इसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं।
इसका निर्माण प्रकृति को संरक्षित करने के लिए किया गया है। स्थापना कब हुई थी इसकी? 1948 में। सबसे इंपॉर्टेंट है इसका मुख्यालय। एग्जाम में पूछा जाता है कि आईयूसीएन का मुख्यालय कहाँ है, तो वह है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में। दोस्तों आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट होती है उसमें जानवरों और पौधों को शामिल किया जाता है, लेकिन किन पौधों और जानवरों को शामिल किया जाता है जिनकी संख्या बहुत कम बची हुई हो या फिर वो बहुत असुरक्षित हों, तो ऐसे जानवरों या पौधों को बचाने के लिए ही इन्हें रेड लिस्ट में डाला जाता है जिससे उनको संरक्षित किया जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले बीच गेम्स 2024 में पहला स्थान किसने हासिल किया है? आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो भारत में पहली बार बीच गेम्स आयोजित किए गए थे, तो इसमें पहला स्थान मध्य प्रदेश ने हासिल किया है। चलिए ऑप्शन भी डिस्कस कर लेते हैं। तो गोवा में अभी हाल ही में सैंतीसवें नेशनल गेम्स आयोजित किए गए हैं। तमिलनाडु में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 आयोजित किए जाएंगे और दिल्ली में खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 आयोजित किए गए हैं। चलिए अब इन बीच गेम्स के बारे में जान लेते हैं। तो बीच गेम्स का मतलब होता है कि इन गेम्स का आयोजन बीच में किया गया है, यानी कि जो समुद्र के किनारे का जो भाग होता है उसे हम बीच बोलते हैं, वहां पर इनका आयोजन किया गया है। तो ये भारत में पहली बार आयोजित किए गए हैं। अब सवाल आता है कि इनका आयोजन कहाँ किया गया है, तो इनका आयोजन दीव में किया गया है। कब से कब तक किया गया है? 4 से 11 जनवरी 2024 तक। तो इन गेम्स में मध्य प्रदेश चैंपियन बना है। मध्य प्रदेश ने 7 गोल्ड मेडल जीते हैं और कुल टोटल 18 मेडल जीते हैं। इस प्रकार से ये पदक तालिका में पहले स्थान पर रहा है। महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र ने 3 गोल्ड सहित 14 मेडल जीते हैं। तमिलनाडु, उत्तराखंड और दादरा नगर हवेली, द्वीप और दमन ने 12-12 मेडल जीते हैं। असम ने 8 मेडल जीते हैं, जिसमें से 5 गोल्ड मेडल हैं। तो दोस्तों ये सभी मेडल भी आप नोट कर सकते हैं। बात आई है स्पोर्ट्स की, तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड कुछ important current affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी हाल ही में टेनिस का यूनाइटेड कप किसने जीता है? जर्मनी ने। किसको हरा करके जीता है? पोलैंड को। अभी क्रिकेटर मोहम्मद शमी को अर्जुन पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। केन्या की बीट्राइस चेबेट ने बार्सिलोना में 5 किलोमीटर दौड़ में एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। उन्होंने 5 किलोमीटर दौड़ को 14.13 मिनट में पूरा किया है। विराट कोहली को PVT athlete of the year 2023 चुना गया है। अनाहत सिंह ने Scottish junior open squash championship में अंडर 19 का खिताब अभी हाल ही में जीता है। पीवी सिंधु फोर्ब्स की सबसे ज्यादा कमाई करने वाले एथलीटों की सूची में 16वें स्थान पर रही हैं। तो ये स्पोर्ट्स Current Affairs भी आप नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव किस राज्य में आयोजित हुआ है? आंसर हो जाएगा राजस्थान। तो राजस्थान में अभी हाल ही में इंटरनेशनल कैमल फेस्टिवल आयोजित किया गया है। बात आई है पंजाब की, तो लोहड़ी उत्सव अभी हाल ही में किस राज्य में मनाया गया है? पंजाब और हरियाणा में।
हॉर्नबिल फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? नागालैंड में। खजुराहो नृत्य महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? मध्य प्रदेश में। तो दोस्तों ये उत्सव भी आप नोट कर लीजिएगा। चलिए अब इस क्वेश्चन का डिस्कशन कर लेते हैं। तो जो अंतर्राष्ट्रीय ऊंट महोत्सव है इसका आयोजन राजस्थान के किस स्थान पर किया गया है? तो राजस्थान के बीकानेर में इसका आयोजन किया गया है। दोस्तों बीकानेर जो क्षेत्र है वो ऊंटों के लिए काफी प्रसिद्ध होता है। जो ये ऊंट महोत्सव आयोजित किया जाता है, यहाँ पर जो स्थानीय कलाकार होते हैं, यानी जो राजस्थान के कलाकार होते हैं, वो अपनी कला और संस्कृति का प्रदर्शन करते हैं। कुछ और महोत्सव डिस्कस कर लेते हैं जो कि 2023 में आयोजित किए गए हैं। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कूनो वन महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया गया है, तो ये मध्य प्रदेश में आयोजित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया है? हरियाणा में। तो हरियाणा के कुरुक्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव आयोजित किया गया है। चौवनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया गया है? गोवा में। जम्मू कश्मीर में लेवेंडर महोत्सव आयोजित किया गया है। कोलकाता में अर्बन क्लाइमेट फिल्म फेस्टिवल आयोजित किया गया है। लेह में मोनलम चैनवो उत्सव आयोजित किया गया है और पंजाब में माघी मेला उत्सव और आगरा में ताज महोत्सव आयोजित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोरावर लाइट टैंक का विकास परीक्षण किसने शुरू किया है? आंसर हो जाएगा डीआरडीओ। तो डीआरडीओ के द्वारा भारतीय सेना के लिए लाइट टैंक बनाए जा रहे हैं, जिनका नाम क्या रखा गया है? जोरावर। तो इनका अभी हाल ही में विकास परीक्षण शुरू किया है। दोस्तों इन टैंकों को डीआरडीओ के द्वारा लार्सन एंड टुब्रो कंपनी के साथ साझेदारी करके डेवलप किया गया है। तो भारतीय सेना डीआरडीओ से उनसठ जोरावर लाइट टैंक खरीदने वाली है। ठीक है, इसके लिए पहले ऑर्डर दिया जा चुका है, लेकिन अब अप्रैल 2024 तक ये जो टैंक हैं ये भारतीय सेना में शामिल हो सकते हैं। तो इनका अभी हाल ही में डेवलपमेंट परीक्षण शुरू किया गया है। दोस्तों याद रखिएगा कि जो जोरावर लाइट टैंक है इनका यूज चाइना बॉर्डर और पाकिस्तान के बॉर्डर पर किया जाएगा। बात कर लेते हैं डीआरडीओ की। तो इसका फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation. इसका गठन उन्नीस सौ अंठावन में किया गया था। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं डॉक्टर समीर वी कामत और इसका काम होता है भारतीय सेना के लिए हथियार बनाना। चलिए दोस्तों अब इस क्वेश्चन का डिस्कशन कर लेते हैं। तो जो दिव्यांग उद्यमी होते हैं उनके लिए दिव्य कला मेला आयोजित किया जाता है। तो इसका तेरहवां संस्करण नागपुर महाराष्ट्र में आयोजित किया जा रहा है और इसका आयोजन 12 जनवरी से 21 जनवरी तक किया जाएगा। दोस्तों याद रखिएगा कि सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा ये मेले आयोजित किए जाते हैं। पिछला मेला यानी कि बारहवां दिव्य कला मेला कहाँ आयोजित किया गया है? तो सूरत में आयोजित किया गया है। तो गुजरात के सूरत में बारहवां दिव्य कला मेला आयोजित किया गया है। यहाँ पर बात आई है मेले की, तो कुछ प्रमुख मेले डिस्कस कर लेते हैं भारत के। जैसे गंगा सागर मेला पश्चिम बंगाल में लगता है, कुंभ मेला चार स्थानों पर लगता है, प्रयागराज, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक में।
सूर्य ग्रह मेला कहाँ लगता है? हरियाणा में। सोनपुर मवेशी मेला अभी हमने डिस्कस किया हुआ है, बिहार में लगता है। हेमिस गोम्पा मेला लद्दाख में, अंबुबाची मेला असम में, नौचंदी का मेला उत्तर प्रदेश में और नैना देवी मेला हिमाचल प्रदेश में लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुनव्वर राना का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो दोस्तों वह एक उर्दू पोएट थे, उर्दू शायर थे, तो उनका अभी हाल ही में निधन हो गया है। उनका निधन कहाँ हुआ है? लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। उनका जन्म हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ बावन को उत्तर प्रदेश के रायबरेली के एक गांव में। उन्हें 2004 में सरस्वती समाज पुरस्कार दिया गया था। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि उन्हें 2014 में उर्दू के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया था, लेकिन उन्होंने 2015 में ये साहित्य अकादमी पुरस्कार वापस कर दिया था। बात आई है उर्दू के साहित्य अकादमी पुरस्कार की, तो 2023 के उर्दू के साहित्य अकादमी पुरस्कार को जरूर याद रखिएगा। ये दिया गया है सादिका नवाब सहर को, उनके उपन्यास राजदेव की अमराई के लिए। तो ये इंपॉर्टेंट है, तो इसे आप नोट कर लें। हाल ही में हुए कुछ प्रमुख निधन डिस्कस कर लेते हैं, जैसे शास्त्रीय गायिका डॉक्टर प्रभा अत्रे का निधन हुआ है, फिल्म निर्माता वीनू का निधन हुआ है, हॉलीवुड एक्टर क्रिश्चियन ओलिवर का निधन हुआ है, संगीत सम्राट उस्ताद राशिद खान का निधन हुआ है, जर्मनी के दिग्गज फुटबॉलर फ्रांज बेकनबाउर का निधन हुआ है, तमिल सुपरस्टार और राजनेता विजयकांत का निधन हुआ है, भारतीय अमेरिकी शिक्षाविद वेद प्रकाश नंदा का निधन हुआ है और ली शुन क्यून का निधन हुआ है, जो कि साउथ कोरिया के एक्टर थे। क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने किस योजना के अंतर्गत पक्के घरों के लिए 540 करोड़ रुपए फंड की पहली किस्त जारी की है? आंसर हो जाएगा पीएम जनमन योजना। तो दोस्तों याद रखिएगा कि नवंबर 2023 में एक योजना शुरू की गई थी जिसका नाम है पीएम जनमन योजना। ये योजना किसके लिए शुरू की गई थी? तो जो अति पिछड़े जनजातीय समूह है उनके लिए शुरू की गई है। और इस योजना का उद्देश्य ये है कि जो अति पिछड़े जनजातीय समूह है इनका सर्वांगीण विकास किया जाए, यानी इनके लिए सभी प्रकार की सुविधा उपलब्ध कराई जाए। तो अभी पीएम जनमन योजना के अंतर्गत अति पिछड़े समूहों को घर बनाने के लिए पहली किस्त जारी की गई है। चलिए दोस्तों, केंद्र सरकार की कुछ प्रमुख योजनाएं डिस्कस कर लेते हैं कि कौन सी योजना कब शुरू की गई है। जैसे जनधन योजना 2014 में, skill India mission, make in India और नमामि गंगे योजना, ये सभी 2014 में शुरू की गई थी। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ 2016 में, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना 2015 में, डिजिटल इंडिया मिशन 2015 में और प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 2016 में, उड़ान योजना 2017 में, खेलो इंडिया यूथ गेम्स की शुरुआत की गई थी 2018 में, जल जीवन मिशन 2019 में और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना 2019 में, प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना 2020 में, पीएम मित्रा योजना 2021 में, स्माइल योजना 2022 में, अग्निपथ योजना 2022 में आई थी, पीएम श्री योजना 2022 में, आरोग्य मैत्री 2023 में और पीएम विश्वकर्मा योजना ये 2023 में शुरू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gandhi a life in three campaigns नामक पुस्तक को किसने लिखा है? आंसर हो जाएगा एमजे अकबर ने। तो दोस्तों, प्रसिद्ध लेखक एमजे अकबर के द्वारा नटवर सिंह के साथ एक पुस्तक लिखी गई है जिसका नाम है Gandhi a life in three campaigns. इस पुस्तक में महात्मा गांधी के जीवन के संघर्षों पर प्रकाश डाला गया है। 2023 की कुछ प्रमुख पुस्तकें डिस्कस कर लेते हैं, जैसे एलन मस्क पुस्तक को लिखा है वाल्टर इसाकसन ने, नथिंग बट the truth को लिखा है ऋषभ शाह ने, monsoon a poem of love and longing पुस्तक को लिखा है अभय कुमार ने, हाउ प्राइम मिनिस्टर्स डिसाइड पुस्तक को लिखा है नीरजा चौधरी ने, कृष्णा द सेवंथ सेंस पुस्तक को लिखा है ए के भट्टाचार्य ने, beyond cricket a life in many words पुस्तक को लिखा है सी डी गोपीनाथ ने, एनटीआर ए पॉलिटिकल बायोग्राफी को लिखा है के रामचंद्र मूर्ति ने और रिंग साइड पुस्तक को डॉक्टर विजय दर्डा ने लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार पिछले नौ सालों में कितने लोग गरीबी से बाहर निकले हैं? आंसर हो जाएगा 24.8 करोड़ लोग। तो अभी हाल ही में नीति आयोग के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है और इसमें बताया गया है कि पिछले नौ सालों में 24.8 करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकले हैं। सबसे ज्यादा 5.94 करोड़ लोग उत्तर प्रदेश में गरीबी से बाहर निकले हैं। फिर इसके बाद बिहार में 3.77 करोड़, मध्य प्रदेश में 2.30 करोड़ और राजस्थान में 1.87 करोड़ लोग गरीबी से बाहर निकले हैं, यानी कि इनकी गरीबी के स्तर में सुधार हुआ है। नीति आयोग की रिपोर्ट के अनुसार भारत में गरीबी की दर 2013-14 में 29.17% थी, जो कि घट करके 2022-23 में 11.28% रह गई है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण आंकड़ा है, इसे आप नोट जरूर करिएगा। बात आई है नीति आयोग की, तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में नीति आयोग का फुल फॉर्म बताइएगा। इसका गठन कब हुआ था? 1 जनवरी 2015 को। अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र मोदी। उपाध्यक्ष कौन है? सुमन बेरी। सीईओ कौन है? वीवीआर सुब्रमण्यम। नीति आयोग भारत सरकार के थिंक टैंक के रूप में काम करता है। चलिए अब कल के Current Affairs को रिवाइज कर लेते हैं, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। लास्ट में पूछेंगे आपसे एक क्वेश्चन जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। युवा निधि योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई है? कर्नाटक में। लाई चिंगते किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? ताइवान। डॉक्टर प्रभा अत्रे का निधन हो गया है, वह कौन थी? शास्त्रीय गायिका। भारतीय सेना दिवस कब मनाया जाता है? 15 जनवरी को। दूसरा अंतर्राष्ट्रीय आयुष सम्मेलन और प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया है? दुबई में।
अटपाडी संरक्षण रिजर्व किस राज्य में स्थापित किया गया है? महाराष्ट्र में। कैपिटल फूड्स कंपनी की 100 प्रतिशत हिस्सेदारी किस कंपनी ने खरीद ली है? टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट ने। फ्रेडरिक टेन किस देश के राजा बने हैं? डेनमार्क के। क्षेत्रीय होम्योपैथी अनुसंधान संस्थान की आधारशिला कहाँ रखी गई है? गुवाहाटी में। दिसंबर 2023 में भारत की खुदरा महंगाई दर कितनी हो गई है? पांच दशमलव छह नौ प्रतिशत। तो ये थे कल के Current Affairs के क्वेश्चन। आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम डिस्कस करेंगे नदियों के किनारे बसे शहर। तो लखनऊ गोमती और जौनपुर गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। उज्जैन क्षिप्रा नदी के किनारे, अहमदाबाद साबरमती नदी के किनारे, सूरत तापी नदी के किनारे, आगरा यमुना, जबलपुर नर्मदा और कन्नौज गंगा नदी के किनारे बसा हुआ है। इसी प्रकार से कोलकाता हुगली, राजमुंद्री गोदावरी और तिरुचिरापल्ली कावेरी, शिमला तुंगभद्रा, कटक महानदी, डिब्रूगढ़ ब्रह्मपुत्र और गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा हुआ है और दिल्ली यमुना नदी के किनारे बसा हुआ है। तो दोस्तों ये हैं नदियों के किनारे बसे हुए शहर। कल के Current Affairs में आपसे पूछा गया था कि चंदौली नेशनल पार्क किस राज्य में है, तो आप सभी ने आंसर बताया हुआ है महाराष्ट्र। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाए उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो आज का क्वेश्चन है पुष्कर मेला किस राज्य में लगता है? तो जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का।